दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार में पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी, ग्यारह चरणों में होगा मतदान। जी हां, बिहार चुनाव आयोग ने मंगलवार की शाम में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी कर दी है। इसके साथ ही जहां राज्य में आदर्श आचार संहिता लागू हो गई है, वहीं किसी भी नई योजना का आरंभ नहीं हो सकेगा। हालांकि पुरानी योजनाएं जारी रहेगी। चुनाव के लिए मतदान ग्यारह चरणों में होंगे। अधिसूचना जारी होने के साथ प्रत्याशी अब बुधवार से छह अलग अलग पदों के लिए नामांकन कर सकेंगे। नामांकन के लिए उनको सात दिनों का समय मिलेगा। आयोग ने नामांकन पत्र भरने, जांच और नाम वापसी के समय निर्धारित कर दिए हैं। मुखिया, सरपंच, वार्ड सदस्य, पंच, पंचायत समिति सदस्य और जिला परिषद सदस्य के प्रत्याशी ग्यारह बजे दिन से शाम चार बजे तक नामांकन कर सकेंगे। आपको बता दें कि पहले चरण का मतदान 24 सितंबर को, दूसरा चरण 29 सितंबर, तीसरा चरण 8 अक्टूबर, चौथा चरण 20 अक्टूबर, पांचवा चरण 24 अक्टूबर, छठा चरण 3 नवंबर, सातवां चरण 15 नवंबर, आठवां चरण 24 नवंबर, नौवां चरण 29 नवंबर, दसवां चरण 8 दिसंबर, ग्यारहवां और अंतिम चरण 12 दिसंबर को किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, पहले चरण में गया, नवादा, औरंगाबाद सहित इन जिलों में होगी वोटिंग। जी हां, बिहार पंचायत चुनाव कुल ग्यारह चरणों में चुनाव होंगे। पहला चरण 24 सितंबर को शुरू होगा। पहले चरण में 24 सितंबर को केवल 10 जिलों के 12 प्रखंडों में चुनाव कराए जाएंगे। इन प्रखंडों में 2 सितंबर से नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी। 24 सितंबर से जिन जिलों और प्रखंड में चुनाव होगी उनमें रोहतास के दावथ और संजौली में, कैमूर के कुदरा प्रखंड, गया के लागंज और खिजरसराय, नवादा के गोविंदपुर, औरंगाबाद के औरंगाबाद प्रखंड, जहानाबाद के काको, अरवल के सोनभद्र बंसी सूर्यपुर, मुंगेर के तारापुर, जमुई के सिकंदरा और बांका के धोरैया प्रखंड में चुनाव संपन्न होगी। अगली बड़ी खबर, मतदान के एक दिन बाद ही शुरू हो जाएगी मतगणना, शाम तक रिजल्ट होगा जारी। जी हां, बिहार में पंचायत चुनाव में वोटिंग के बाद रिजल्ट के लिए ज्यादा इंतजार नहीं करना होगा। अभी तक सभी चरण पूरे होने पर एक साथ गिनती कराई जाती रही है। यूपी के पंचायत चुनाव में भी सभी चरणों के बाद गिनती हुई थी, लेकिन बिहार में हर चरण की वोटिंग के एक दिन बाद ही वोटों की गिनती शुरू हो जाएगी। माना जा रहा है कि वोटिंग के 48 घंटे बाद ही यह पता चल जाएगा किस गांव में कौन मुखिया बना है। साथ ही आपको बता दें कि चुनाव में चार पदों पर ईवीएम से और दो पदों पर बैलेट से चुनाव होगा।
अगली बड़ी खबर, पहली बार पंचायत इलेक्शन में होंगे ये 10 प्रयोग, घर बैठे भी कर सकेंगे आवेदन। जी हाँ, राज्य के 38 जिलों के आठ हजार बहत्तर ग्राम पंचायतों में 11 चरणों में मतदान होंगे। पहले चरण के चुनाव 24 सितंबर जबकि आखिरी ग्यारहवें चरण का चुनाव 12 दिसंबर को होगा। इस बार पंचायत के रन में 10 प्रयोग किए जाएंगे। आपको बता दें कि इस 10 नए प्रयोग में ईवीएम से वोटिंग, डिजिटाइजेशन, हर सुविधा ऑनलाइन, मतदान केंद्र पर बायोमेट्रिक का प्रयोग, मतदान व मतगणना केंद्र की वेब कास्टिंग, मतदाताओं के लिए हेल्पलाइन नंबर, चुनाव तैयारी पर मतदाताओं से संवाद, सोशल मीडिया का इस्तेमाल, मतदाता जागरूकता को गीत व कलर ट्यून देना, मतगणना के दौरान माइक्रो ऑब्जर्वर और कोविड नाइन्टीन के लिए प्रबंध व्यवस्था शामिल है। बड़ी खबर, राज्य के पटना एयरपोर्ट भी अब निजी हाथों में जाएगा। पैसेंजर ट्रेन के अलावे सात सड़कें भी प्राइवेट सेक्टर को प्राइवेटाइजेशन के लिए कदम बढ़ा रही मोदी सरकार ने बिहार को लेकर अब बड़ा फैसला किया है। बिहार में कई सड़कों को अब निजी हाथों में सौंपने की तैयारी कर ली गई है। बड़ी खबर यह है कि पटना एयरपोर्ट का संचालन भी अब निजी हाथों में होगा। इसके अलावा पटना से प्राइवेट पैसेंजर ट्रेनें भी चलाई जाएगी। केंद्र सरकार ने कुल तेरह तरह की सरकारी संपत्तियों में हिस्सेदारी बेचने या फिर उसे लीज पर देने का फैसला किया है। आपको बता दें कि बिहार के जिन सात सड़कों को निजी हाथों में दिया जाएगा उनमें हाजीपुर, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया दालकोला, कोटवा महसी मुजफ्फरपुर, खगड़िया पूर्णिया, मुजफ्फरपुर सोनरबसा, बाराचट्टी गोरहर और मोकामा मुंगेर की सड़कें शामिल है। अगली बड़ी खबर, एक सितंबर से पटना नई दिल्ली के बीच चलेगी तेजस, 160 की जगह 130 की होगी रफ्तार। जी हां, पटना से नई दिल्ली के बीच 1 सितंबर से तेजस ट्रेन के चलने की संभावना है। इसे पटना नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन के समय पर चलाए जाने की योजना है। इसको लेकर राजेंद्र नगर टर्मिनल पर दो रेक पहुंच चुके हैं। रेक पर राजेंद्र नगर तेजस राजधानी स्पेशल का बोर्ड लगा है। बड़ी खबर, बिहार में पटना वासियों को सौगात, डबल डेकर का आज सीएम नीतीश कुमार करेंगे वर्चुअल शिलान्यास, जाम से मिलेगी मुक्ति। जी हां, बिहार के सीएम नीतीश कुमार पटना वासियों और प्रदेश वासियों को कई योजनाओं की सौगात देने जा रहे हैं। इस कड़ी में वे सबसे पहले डबल डेकर फ्लाईओवर का वर्चुअल रूप से शिलान्यास करेंगे। इसके साथ ही वे चार स्टेट हाईवे का भी उद्घाटन करेंगे। बता दें कि डबल डेकर फ्लाईओवर से अशोक राजपथ पर लगने वाले जाम से मुक्ति मिलेगी, वहीं ट्रैफिक भी बेहतर होगा। पटना के कारगिल चौराहे से एनआईटी तक बनने वाला यह डबल डेकर से लोगों को जाम से मुक्ति मिलेगी। बिहार में बदला मौसम का मिजाज, अगले तीन चार दिनों तक होगी अच्छी बारिश। जी हाँ, इन दिनों मानसून की ट्रप लाइन उत्तर भारत से हिमालय की तलहटी की ओर बढ़ रही है। इसकी वजह से बिहार की तलहटी वाले क्षेत्र में बारिश होने की उम्मीद है। हालांकि मानसून की सक्रियता तीन से चार दिन तक पूरे बिहार में देखी जाएगी। बिहार में अभी तक 830 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है। विशेष रूप से बिहार के पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी, किशनगंज, अररिया, सुपौल, फारबिसगंज, खगड़िया, पूर्णिया और भागलपुर के इलाकों में अच्छी बारिश के आसार हैं। बड़ी खबर, राज्य में जल्द खुलेंगे दरभंगा, भागलपुर और बक्सर में बंद पड़े आयुर्वेदिक कॉलेज, तीन हजार दो सौ सत्तर शिक्षकों की होगी बहाली। जी हां, बिहार सरकार सूबे में बंद पड़े तीन आयुर्वेदिक कॉलेजों को वापस खोलने की तैयारी कर रही है। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव व आयुष निदेशालय की ईडी को इसे लेकर निर्देश भी जारी कर दिया है। प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने यह जानकारी एक कार्यक्रम के दौरान साझा की है। दरभंगा, बक्सर और भागलपुर का आयुर्वेदिक कॉलेज बंद पड़ा हुआ है, लेकिन अब इसे वापस खोलने की तैयारी में सरकार जुट गई है। मीडिया के अनुसार बिहार में तीन हजार दो सौ सत्तर आयुर्वेदिक चिकित्सकों की बहाली प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। जल्द ही सभी आयुर्वेदिक कॉलेज व अस्पताल में इनकी नियुक्ति हो जाएगी। बड़ी खबर, बिहार बीएड प्रवेश परीक्षा के रिजल्ट जारी, परीक्षा में एक लाख बारह हजार एक सौ छियालीस उम्मीदवार पास। जी हां, ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी ने मंगलवार को बिहार बीएड सीईटी परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया है। परीक्षार्थी अपना परीक्षा परिणाम Bihar C T B E D dot I N M U dot in पर जाकर अपना रिजल्ट दे सकते हैं। इस वर्ष एक लाख छत्तीस हजार सात सौ बहत्तर उम्मीदवारों को एडमिट कार्ड जारी किया गया था, जिनमें से एक लाख सत्रह हजार नौ सौ अड़सठ उम्मीदवार परीक्षा में शामिल हुए। इनमें से एक लाख बारह हजार एक सौ छियालीस उम्मीदवार परीक्षा में पास हुए हैं। सफल उम्मीदवारों में सैंतालीस हजार सात सौ सत्तावन महिलाएं और चौंसठ हजार तीन सौ तिरासी पुरुष उम्मीदवार हैं। बड़ी खबर, बिहार बोर्ड की कक्षा ग्यारहवीं में नामांकन की तिथि बढ़ी, पहले चयन सूची से 31 अगस्त तक होंगे एडमिशन। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने प्लस टू स्कूल और कॉलेज में सत्र 2021-23 के लिए इंटर में नामांकन की अंतिम तिथि बढ़ा दी है। पहली मेगा सूची के अनुसार 24 अगस्त तक इंटर प्रथम वर्ष का नामांकन होना था, जिसे अब 31 अगस्त 2021 तक बढ़ा दिया गया है। छात्र ऑनलाइन OFSSS पोर्टल पर जाकर पहली चयन सूची से अब 31 अगस्त 2021 तक अपना नामांकन करा सकते हैं। बिहार में अनलॉक सिक्स पर फैसला आज, धार्मिक स्थल, पार्क और सामूहिक समारोह पर लगी पाबंदी पर सबकी निगाहें टिकी, सीएमजी की बैठक में होगा मंथन। जी हां, बिहार में अनलॉक सिक्स की तैयारी शुरू हो गई है। अनलॉक का पांचवा चरण 25 अगस्त तक है। बुधवार को क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक है। इसमें सबकी निगाहें धार्मिक स्थल पर लगी पाबंदियों पर टिकी हुई है। सरकार ने अभी प्रदेश के सभी मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे को बंद रखा है। जो भक्त है वो मंदिर के बाहर से भगवान के दर्शन कर रहे हैं। दूसरी तरफ पार्कों का भी यही हाल है। पटना के सभी पार्क बंद है। पार्कों में सिर्फ सफाई कर्मी ही जाते हैं। उम्मीद जताई जा रही कि अनलॉक छह में ये सारे खुल सकते हैं।
बड़ी खबर, पटना वालों के लिए अच्छी खबर, अब घर बैठे मंगवाए मनचाही सब्जियां, मंत्री ने रवाना की तरकारी एक्सप्रेस। जी हाँ, राजधानी वासियों के लिए एक अच्छी खबर है, अब घर बैठे ऑर्डर से मनचाही सब्जियां मंगा सकते हैं। इसके लिए तरकारी मार्ट डॉट इन ऐप के माध्यम से ऑर्डर करना होगा। इसी तरह तरकारी एक्सप्रेस राजधानी पटना में डोर टू डोर सब्जी बिक्री करेगी। सहकारिता मंत्री सुभाष सिंह और सचिव वंदना प्रेयसी ने बिहार राज्य सब्जी प्रसंस्करण एवं विपणन योजना के तहत मंगलवार को दस तरकारी एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। राजधानी में तरकारी एक्सप्रेस सब्जी की चलंत आउटलेट के रूप में कार्य करेगी। बड़ी खबर, बीजेपी जेडीयू के बाद अब हम पार्टी भी लगाएगी जनता दरबार, एनडीए में जनता दरबार लगाने की मची होड़। जी हाँ, बीजेपी और जेडीयू के बाद अब हम पार्टी भी जनता दरबार लगाएगी। बिहार के सत्तारूढ़ दलों में जनता दरबार लगाने की होड़ लगी हुई है। हर पार्टी अपने अपने स्तर पर जनता दरबार लगा रही है। अब एनडीए के सहयोगी दल हम पार्टी के एकमात्र मंत्री संतोष मांझी भी जनता दरबार लगाएंगे। पूर्व मुख्यमंत्री जीतनराम मांझी के सरकारी बंगले पर अब 31 अगस्त से जनता दरबार लगाई जाएगी। इस बात की जानकारी हम पार्टी के प्रवक्ता दानिश रिजवान ने दी है। और अंत की बड़ी खबर, हेल्थ विभाग में बम्पर वैकेंसी निकालने में जुटी बिहार सरकार, इन हजारों पदों पर भर्ती प्रक्रिया जल्द। जी हां, बिहार सरकार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि 20 दिनों में राज्य में करीब 3000 चिकित्सकों की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। साथ ही आने वाले दिनों में 18,000 एएनएम की नियुक्ति की जाएगी, जिसमें स्वास्थ्य विभाग के स्तर पर साढ़े दस हजार एएनएम की स्थायी तौर पर नियुक्ति होगी और एनएचएम के तहत 800 एएनएम की नियुक्ति होगी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार के पटना एयरपोर्ट, पैसेंजर ट्रेन और सात सड़कें को प्राइवेट करने का फैसला सही या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।